हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग इस वीडियो में एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने वाले हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ किसका? तो स्पेशल सर्वे क्लर्क का। स्पेशल सर्वे क्लर्क का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने वाले हैं। देख लीजिए, आंसर की आ चुका है। जो स्टूडेंट एग्ज़ाम दिए हैं, अगर वो डाउनलोड अभी तक नहीं किया आंसर की, तो आप आंसर की जाकर डाउनलोड कर लीजिए। और ऑब्जेक्शन आप सिर्फ और सिर्फ सत्रह तक ही ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट के कोई क्वेश्चन पर या कोई आंसर पर डाउट है, वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और उसके बाद देखेंगे, अगर सही पाया गया तो हम ऑब्जेक्शन कर देंगे, वेबसाइट पर जाकर ऑब्जेक्शन कर देंगे। तो कोई भी डाउट अगर है कोई भी क्वेश्चन पर या आंसर पर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देख लीजिए, जो स्टूडेंट अभी तक नहीं डाउनलोड किए हैं वो जाकर डाउनलोड कर लीजिए अपना आंसर की, आंसर की आप डाउनलोड कर लीजिए। देख लीजिए आ चुका है। सो चलिए हम लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने वाले हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखेंगे कि, और इसमें इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ स्पेशल सर्वे क्लर्क का ही देखने वाले हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ। सो चलिए देखते हैं। सो एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख लीजिए क्लर्क का, स्पेशल सर्वे क्लर्क का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखेंगे। टोटल जो नंबर था 600 था। 600 नंबर में आपका कितना नंबर बन रहा है वो आप देख लीजिएगा, क्योंकि एक टोटल नंबर क्वेश्चन था 150 क्वेश्चन था, चार नंबर आपको एक, एक सही क्वेश्चन पर चार नंबर, अगर एक आप गलत क्वेश्चन करते हैं तो निगेटिव एक नंबर था। तो आप निगेटिव काट कर अगर आपका इतना नंबर आ रहा है तो आप सेफ जोन में हैं, आप डॉक्यूमेंट वगैरह तैयारी करके रखेंगे। सो जनरल, जनरल का देख लीजिए, जो भी जनरल के स्टूडेंट हैं अगर उनका 420 से 430 के बीच में आ रहा है तो वो सेफ, देख लीजिए इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होगा। तो ये जो नंबर है ये नॉर्मलाइजेशन वाला नंबर नहीं है, ये आपका रॉ स्कोर वाला नंबर है। रॉ स्कोर का ये जो नंबर है रॉ स्कोर का नंबर है। सो जो जनरल है और इसमें फीमेल का नहीं दिया गया है, तो जो भी फीमेल कैटेगरी के हैं अगर वो इस वीडियो के देख रहे हैं तो आप अपना जैसे जनरल का है तो 420 है तो आप अपना पाँच नंबर कम कर लीजिएगा। जो फीमेल कैटेगरी है, जो फीमेल कैटेगरी है वो अपना पाँच नंबर, क्योंकि पाँच दस नंबर का ही अंतर रहता है, तो आप दस नंबर, चलिए मार्जिन थोड़ा ज़्यादा रखते हैं, दस नंबर आप अपना कम कर लीजिएगा इस नंबर में। सो अगर जनरल मेल है तो मेल का अगर 420 आ रहा है तो अगर फीमेल है वो 415 या 410 भी आ रहा है तो वो सेफ जोन में है।
उसी तरह से बिहार में देख लीजिए ओबीसी है ना, ओबीसी दो भाग में बांटा गया है बिहार में, एक बीसी होता है और एक ईबीसी होता है। तो जो बी बीसी कैटेगरी के जो मेल है, मेल कैंडिडेट मेल कैंडिडेट अगर 410 से 420 के बीच में है तो वो सेफ जोन में है। और जो ईबीसी हैं, जो ईबीसी मेल जो मेल कैंडिडेट है, अगर उनका 405 से 415 405 से 415 के बीच में अगर आ रहा है तो वो सेफ जोन में है। ये है आपका मेल कैंडिडेट के। और जो फीमेल कैंडिडेट है, अगर उनका 400 400 के आसपास आ रहा है तो वो फीमेल कैंडिडेट इसमें सेफ जोन में माना जाएगा। ओबीसी जो भी जो भी फीमेल है, अगर वो ओबीसी मीन्स बीसी में अगर आपका 400 नंबर आ रहा है, 400 से ऊपर नंबर 400 प्लस, तो आप सेफ जोन में हैं। और उसी तरह से जो ईबीसी फीमेल कैटेगरी है, अगर उनका भी तीन सौ पंचानवे या तीन सौ नब्बे नंबर से ऊपर आ रहा है तो वो भी सेफ जोन में है। उसी तरह से आपका एससी है, एससी एस सी ई मेल का है आपका, जो ये कट ऑफ दिया गया है मेल का है तीन सौ पंचानवे से चार सौ के बीच में। अगर आप फीमेल हैं तो आप, आप अगर फीमेल है तो आप 380 तक मान लीजिए, अगर 380 तक आपका आ रहा है तो आप सेफ जोन में है 380 तक एससी का फीमेल। और एसटी एसटी का जो मेल का आपका तो यहाँ पर कटअप दिया गया है तीन सौ पचासी से 390 के बीच में अगर आपका आ रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। अगर एसटी आप फीमेल कैटेगरी में आ रही हैं तो आपका बहुत और बहुत ही कम जाएगा कट ऑफ, लगभग आपका 320 अगर 330 अगर आ रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। 300 के 300 के लगभग भी आ रहा है तो आप सेफ जोन में है। एस सी एस टी वाले, एस सी वाले नहीं, एस टी वाले जो फीमेल कैटेगरी की है, अगर उनका 300 भी नंबर आ रहा है तो वो सेफ जोन में है। उसके बाद ई डब्ल्यू एस देख लीजिए, ई डब्ल्यू एस अगर 410 और 420 के बीच में आ रहा है तो वो सेफ जोन में है। सो चलिए ये बता दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए धन्यवाद।